हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 36 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी डीप नेक पर। तो देखिए, मेरा अस्तर का कपड़ा है। अगर आप इस डिज़ाइन को अपने ब्लाउज़ के लिए बनाते हैं तो आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग डीप नेक का मेजरमेंट लीजिएगा। सबसे पहले देखिए, नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके हमने कपड़े को सीधा कर लेना है और इसके बाद टोटल लेंथ लेनी है। तो जितनी भी लंबाई आपको अपने ब्लाउज़ की तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके आप टोटल लंबाई लीजिएगा। मैंने रखी है यहाँ पर साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। डीप नेक के हिसाब से शोल्डर का मेजरमेंट साढ़े पाँच इंच पे लिया है और आर्म होल रखे हैं मैंने पौना छः इंच। तो शोल्डर एंड आर्म होल की लाइन मैंने यहाँ पर बना ली है। इसके बाद चेस्ट का चौथा भाग आपको लेना है। तो चेस्ट का फोर्थ पार्ट यहाँ पर होगा नौ इंच और डेढ़ इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। चेस्ट की लाइन यहाँ पर बना लेंगे। अब लेना है नीचे कमर का मेजरमेंट। कमर तीस इंच है, उसका चौथा भाग लेंगे साढ़े सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। तो देखिए, मैंने यहाँ पर मार्किंग पूरा कर लिया है। इसके बाद हमें आर्म होल का गोलाई करनी है। तो इस तरीके से आर्म होल की गोलाई देंगे और अब हम इसे कट कर लेंगे। अस्तर पे देखिए, मैंने इसका कटिंग कर लिया है और इसके बाद अब मैं यहाँ पर गले का मेज़रमेंट ले रही हूँ। गले की विड्थ रखी है मैंने ढाई इंच की, टू पॉइंट फाइव इंच, और गले की लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। मैं देखिए यहाँ पर गले की जो लेंथ है वो रख रही हूँ साढ़े नौ इंच, आप दस इंच भी ले सकते हैं। और नीचे से नेक विड्थ लिया है मैंने तीन इंच। स्क्वायर एक बॉक्स बना लेना है और गले का शेप हमने इस तरीके से बनाना है यहाँ पर। तो देखिए, डिज़ाइन मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर लिया है। इसके बाद हमने इसे कट कर लेना है। ये देखिए, गले की कटिंग मैंने कर ली है और इसके बाद मैं इसे मेन फैब्रिक पर रखकर कट कर रही हूँ। मेन फैब्रिक पर भी मैंने इसका कटिंग कर लिया है। अब लिया है मैंने पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग को डबल करते हुए मैंने नीचे की तरफ रखा है और इस पर देखिए एज it is मैंने गले की यहाँ पर ड्राफ्टिंग कर ली है और बाहर की तरफ से मैंने सवा एक इंच एक्स्ट्रा बढ़ाते हुए इसका कटिंग किया है। मार्किंग आपको बाहर की तरफ एक जैसा ही करना है क्योंकि ये पैटर्न हमारा बाहर की तरफ ही दिखेगा। कॉन्ट्रास्ट फैब्रिक पर मैं इसे अटैच कर रही हूँ। ये देखिए, मैंने इसका कटिंग कर लिया है और इसके लिए मैंने अलग से फैब्रिक यहाँ पर लिया है। कपड़े के ऊपर रखकर आप इसे प्रेस से चिपका सकते हैं या फिर आप मेरी तरह पिन लगाकर इसे पहले मार्किंग कर लें, उसके बाद सिलाई लगा लें इसके ऊपर। तो गले के बीच का जो फैब्रिक यहाँ पर ये देखिए पेपर पेस्टिंग निकला था, आप इसे रख लें और गले की विड्थ अच्छे से नापते हुए हमें इसका यहाँ पर देखिए पिन लगा देनी है। उसके बाद इसके ऊपर सिलाई लगानी है।
नेक की कटिंग भी मैंने कर ली है और अब मैं कर रही हूँ इसका स्टिचिंग। तो नीचे रखेंगे मेन कपड़े को और इसके ऊपर रखना है हमने अस्तर वाले कपड़े को। दोनों तरफ से बराबर करते हुए अच्छे से पिन के साथ इसे अटैच कर लेंगे। पिन लगाने के बाद अब मैं इस पर सिलाई लगा रही हूँ। तो सबसे पहले सिलाई हमने गले के ऊपर लगानी है इस तरीके से। गले पर सिलाई लगाने के बाद अब बाहर की तरफ से भी सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। अब जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है ये कटिंग करके निकाल देंगे। तो सबसे पहले मैं गले के यहाँ से कटिंग कर रही हूँ। अस्तर के बराबर इसे चारों तरफ से कटिंग करके अच्छे से इसका फिनिशिंग कर लेना है। ये देखिए, सारा ही एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने कट करके निकाल दिया है। और इसके बाद अब मैं गला रेडी कर रही कर रही हूँ यहाँ पर। तो देखिए, मैंने इसे चिपकाया नहीं है प्रेस से। आप चाहें तो प्रेस करके कपड़े के ऊपर इसे पेस्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ। तो एक सिलाई मैंने इस कॉर्नर की लगाई है और अब मैं दूसरे कॉर्नर की सिलाई लगा रही हूँ। ये देखिए, इस तरीके से सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है और इसके बाद अब मैं एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर रही हूँ। साइड में मैंने थोड़ा कपड़ा छोड़ा है इसे फोल्ड करने के लिए। तो अब हमने कर लेना है इसे अच्छे से फोल्ड। ये देखिए, यहाँ पर हमने इसे फोल्ड कर लेना है। गला बन के मेरा रेडी हो गया है। अब मैं इसे ब्लाउज़ के ऊपर अटैच कर रही हूँ। आप यहाँ पर सेंटर मार्किंग कर लें और सेंटर से ही इसे अटैच करें। गले के शेप के अकॉर्डिंग एक पैर का मार्जिन रखते हुए हमने फिनिशिंग के साथ यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। दोनों तरफ से मैंने सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है। अब जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है ये कट करके निकाल देना है और पूरे गले पर छोटे-छोटे कट लगा लेने हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैं कट लगा रही हूँ और अब इसे सीधी तरफ पलटना है हमने और अच्छे से हाथों से इसकी फिनिशिंग कर लेनी है। गले को मैंने सीधी तरफ पलट लिया है और एक सिलाई ऊपर की तरफ से मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ। ये देखिए, कॉर्नर की एक सिलाई लगाकर हमने इसे पूरा कर लेना है।
उसी तरफ से भी सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। ये देखिए दोनों तरफ मैंने अच्छे से सिलाई लगा ली है। अब देखिए मैंने अलग से प्लेन फैब्रिक लिया है और मैं इसकी पट्टियाँ कट कर रही हूँ। यहाँ पर मैं क्रॉस पट्टी कट कर रही हूँ गले में पाइपिंग बनाने के लिए। तो इस तरीके से देखिए हमने यहाँ पर क्रॉस पट्टी कट करनी है और इसे इस तरीके से जोड़ लेना है। जोड़ने के बाद इसे फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगाएंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसे फोल्ड करते हुए सिलाई लगा ली है और ये जो मैंने पट्टियाँ कट की हैं इसके कटिंग कर रही हूँ मैं छोटे पीस। लगभग आपको दो इंच की लंबाई चौड़ाई में इसे कट कर लेना है इस तरीके से। अब देखिए मैं इसके ऊपर पाइपिंग अटैच कर रही हूँ। तो जो पट्टी मैंने तैयार की हुई है इसे नीचे की तरफ रखना है और इस तरीके से गले के ऊपर सिलाई लगानी है। कॉर्नर की एक सिलाई लगाते जाएंगे। देखिए यहाँ पर पाइपिंग अटैच करने के बाद छोटे कट लगा लेने हैं पूरे ही गले पर। तो देखिए मैंने यहाँ पर कट लगा लिए हैं। अब इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। तो यहाँ पर पाइपिंग को अच्छे से फोल्ड, पट्टी को फोल्ड करते हुए पाइपिंग बनानी है। ये देखिए इस तरीके से पाइपिंग को फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर पाइपिंग को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा दी है और पाइपिंग बनके तैयार हो गई है। अब जो मैंने चौकोर पीसेस यहाँ पर कट किए हुए हैं इसे गले के ऊपर ही अटैच करना है। तो आप चाहें तो पहले इसका ट्रायंगल वाला डिज़ाइन बना लें, उसके बाद एक साथ लगा सकते हैं। मैं इसे डायरेक्टली ही अटैच कर रही हूँ गले के ऊपर। तो जो चौकोर पीस मैंने कट किए हुए हैं पहले मैं इसे ट्रायंगल शेप में फ़ोल्ड कर रही हूँ और मशीन के साथ इसे अटैच कर रही हूँ। आप चाहें तो पहले डिज़ाइन बना लें, फिर एक एक करके पूरे गले पर लगा सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल पास पास ही लगाए हैं मैंने, गैप नहीं रखा है इसके ऊपर। सभी पैटर्न मैंने एक एक करके यहाँ पर अटैच कर दिए हैं। उसके बाद मैं इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करके निकाल रही हूँ। तो सभी फैब्रिक को हमने कट करके निकाल देना है। एक्स्ट्रा कपड़ा कट करने के बाद अब देखिए मैं यहाँ पर लेस अटैच कर रही हूँ। तो गले के शेप के अकॉर्डिंग ही हमें लेस को लगाना है इस तरीके से।
लेस लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। अब सेंटर से करेंगे कपड़े को फोल्ड और यहाँ पर चार इंच की लेंथ में लगा लेनी है कमर में प्लेट्स। दोनों ही तरफ प्लेट्स लगाने के बाद अब मैं नीचे की तरफ कमर पट्टी अटैच कर रही हूँ। तो नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए हमने पट्टी को अटैच कर देना है इस तरीके से, और एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है। पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा लेनी है। इसी के साथ मेरा आज का ये नेक डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।